किताब, खाड कू लहरांदे आंग संग, लेखक सर्दार अजमेर सिंग, दसमें पाग दे विच सुनो, प्रिंसी पलवलों, मेरे वुरुद जावते दी कारवाई, वियत नामी डेलीगेशन दी लुदे आना फेरी, पड़ाई शड़नली बापू कोडों, परवान गी लेनी, आमरे डावलों, साधे कारदी पवित्र मेर्यादा पांग करनी, गरिपतारी वरंट, पते पंजाब अंदर पार्टी, दो फाड होन दे कंडे, आवाज गुर्जंट सिंग रूप वाली, वाहिकुर जी का खाल साव, वाहिकुर जी की फते, सतंबर 1969 वेच, एक वार हाथ लिख इष्टे आर्दे जरिये, उस्टल वेच रहीं दे वदे आर्थियानू, रात नू रैली ली एकठे उन्दा सदा दिता गया सी, इष्टे हार वेच मेरे कमरे दा नंबर देके, वदे आर्थियानू उस्दे सामने वाडे वेडे विच प साल जदी हदूदंदर कोई वी अराशी सरगर्मी करंदी सख्त मनाई सी, जिस करके अगले ही देन, जदों ए मसला प्रिंसी पाल दे त्यानू चाया, ता उसने तुरंत चपडासी दे हाथ नोटस पेज के मैनू आपने दफ्टर वेच बुला लिया, प्रिंसी पाल सरदार तारा सिंगरंदावा, नेक दिल होन दे नालो नाल, वदियार्थियां दा पुझ के हतैशी सी, खुद पेंडू परवार दा जांपल होन करके, पेंडू वदियार्थियां नाल, खास लगाओ राखदा सी, एस लगाओ विचों ही, ओ किसे वदियार्थि दी, पण प्रती अ जात नहीं देंदा सी, उस नड़ मेरा कदे भी सदा वाई नहीं प्यासी, इस करके जाद मैं उस दे सदन ते, दफ्तर वित जाके उसनों अपना नाम दसिया, ताँ ओ हरान जिया होके, कोज़ चेर मेरे वाल नीच लाके देख दा रहा, फिर एक दाम बोलिया, ओए तूं ग तो रे शाक्षदा अक्स बना लिया सी, आते जाद मैं उस दे सानमों कोया, ता मेरा माड़ चू जहा सरीर देखके, उसनों मेरे खलाफ होई शकायत उते, जकीन करना मुशकल हो गया सी, उसने मैंनू सामने वाली कुरसी ते बैठन ली किया, आते फिर मैंनू चड़का तो सिख्या देन दी रसम पूरी कीती, मैं चुप करके सुनदा रहा, अखीर वे चूसने मैंनू हफ़ते दे अंदर आपने पिता जीनू ले आउन ली किया, बापू जी ने आपनी डाइरी वे चे इस मामले बारे एस सतरा लिखिया, 16-9-79 नू का के गुविंदर सिंग पाबत जो डिगरी काल्ज दे तीसरे साल वेच है, गुरु नानक अजिन्री काल्ज दे आना दे प्रिंसिपल बलो, ए इतला मिली के जैसे वे लिखिया सी, के गुविंदर सिंग नू होस्टल वेचों कड़िया गया है, ते काल्ज वेच सस्पेंड कीता गया है, क्योंके ओ एतलो दे वेदियार्थियां वेच गुरुप बनाउंदा, ते उनानू हरताणाली उकसाउंदा है। बापू जी दी और प्रोकत चठी दे जबाब विच प्रिंसिपल न उन्नी सतंबर नू मोड में चठी पे जी जेस वेच लिखिया सी, तो हाडे पुतर गुवेंद सेंग, जेस नू पहिलां पे जे नोट सुनसार काल्ज विचों मुवतल कर दिता सी, नू जमाज पेच बै किसे भी देना आके मैंनू मिलना पेना है, जाद उपरोकत चठी पेंड पहुंची ता मैं कुदरती कार गया हुया सी, मैं बापू जी नड सारा मसला विचा रहा, अते उन्ना दी जगा साठे एक परवारक दोस्त सुखदेव सिंग पुलनू नार लेके प्रिंसिपलनू मि देना फैसला कीता, सुखदेव सिंग ने मेरे बटे परा आनाल लोदे आने दे सरकाली काल जतों एमे कीती सी, अते फिर बियाड करके किसे नौकरीदी तलाश कर रहा सी, वो बहुत सुहिर्द ते सुर्जिया होया इनसान सी, अते उसनू गालबात करन्दा चंगा सिलिका प्रिंसीपल साहिब कोड़ मैं उसनू अपना सका परादा सिया, उसने प्रिंसीपल नाल सोने टांग नाल गालबात करके उसनी पूरी तसली करवा दिती, जेसो परंत मैं दुबारा कलासां लोणियां शुरू कर दिती है, पर शेती ही एक होर वाक्या वापर गया, एक दिन सानों होस्टल दे एक वद्यार थी वलो फोन उत्ते साड़े एक नेडले जानकार वद्यार थी दी पैननार बद कलामी करन दी शिकाइद मिडी ओधों होस्टल दे कलाब वेच एक को संजा फोन उंदा सी सारे वद्यार थी फोन सोन जां करन लई उसे दी वरतों कर दे सान जदो साधे जान कर दी पैन दा फोन आया ता इस तो पहला के अटेंडन्ट उसनू फोन सोन दा सनिहा लूंदा नेडे बैठे एक वदे आर्थी ने फोन चोकलिया ते अगों कुडी दा पता लगन दे ठरक पोरना शुरू कर देता जदो सानू इस गल्दा पता लगा ता असी उसे वड़े दोशी वदे आर्थी नू फड़के को टापा चाड़ देता उह दा सिरकांद विच वजण करके उगंगंबीर रूपेज जखमी हो गया जिस करके उसनू फोरी हसब ताल ले जाना प्या एसनल मामला गंबीर हो गया साड़े दो जणिया होते बाद सलू की दा दोश लग गया पर चलता दस्तूर मताबक अजिहा मामला कोट आप अनर अंदर विचारे आजन्दा सी जिस वचे सारे वे पाक गांदे मुखी अदे आपकांतों अलावा शायद तेन सीनियर वद्यार थी शामल कीते जान्दे सन जदों कोट आप अनर वेचा साड़ी पेशी पई ता असी खिमा जाचक होंड़ी था में पूरे तड़ लेनाड आपनी कारवाई नू सही ठहराया अते पवेख वेच भी किसे कुडी नाड अजही बातमीजी करन वाड़े नू नाम बक्षन दा द्रिड संकल्प दोहराया सिटे वजों कोट आप अनर ने सानू जापता पांग करन दे दोशी ठहरा के साड़े खिलाव सक्त फैसला सुना देता सानू होस्टल तों बे दखल कर देता गया सानू आपने कमरे खाली कर देंदा होकम हो गया पर असी कमरे खाली करन तों कुरा जवाब दे देता काल्ज दे सुमुच्चे इतियास अंदर अजही होकम अदूली दी ए पहली कटना सी सानु क्योंके आपने कैरियर दी कोई परवा नहीं रही सी इस करके असी आपने स्टैंड दे अड़े रहे वियत नामी डेलीगेशन दी लुद्याना फेरी 6 जनवरी 1970 नू अमरीकी कबजे हेटले दखनी वियत नाम दी आरजी सरकार दा एक डेलीगेशन लुद्याने आया कांगर्स पार्टी दे कम्यूनस पार्टी ने रड़के डेलीगेशन दे सुआगत वेच आथन बडे माताराणी चौंक विखे वड़ा एकाठ कीता डेलीगेशन विच एक नौजवान एक आउरत अते दो आदखड उमर दे वियक्ती सान असी काल जविचों आठ दास जने वियत नामी जजारूआ दे दर्शन करन दी रीज नाड उचेचे हाजरोए सी डेलीगेशन दे सारे मेंबर वारो वारी बोले उनना विचों सिर्फ एक नौँ ही अंग्रेजी आउंदी सी बाकी तेन जने आपनी वियत नामी जवान विच ही बोले अंग्रेजी दा जानकार नाड़ो नाड़ वियत नामी तो अंग्रेजी विच उलथा करदा सी जग जी सिंग अनांद एस्ता नाडूना पंजाबी विच उलता करदा सी उस विड़े वियत नाम अंदर अमरीकी फाउजान वटियां हारांदा समणा करना पहरे सी जिस करके वियत नामी डेलीगेशन दे मेंबर उरे उतशाव चसाना अते उना ने वियत नाम अंदर जंग दे मोर्चयां ते होरियां जितां दा वर्नन बड़े बीर रसी अंदाज विच कीता उना दियां जितां दे किसे सुनके असी पूरे जोश विच आगे सां अते सारे पाजनादे दुरान असी उना दिया जित्ताँ दी दाद ताड़िया ते नार्या नड़ देंदे रहे उस विड़े असी सोवियत जुनियन अते पार्त दे रूस पकी कम्यूनिस्टानू तिक्खी नफरत करदे सी चीन दी पार्टी दे प्रापे गंडे दे असरे हेट सानू ए लगदा सी के रूसी हाकम वियत नामिया दी तै दिलों मदद नहीं कर रहे सानू एस शंके विच्चों कई वार सानू यू जापया जे में जगजी सिंग अनांद वियत नामी बुला रहें दे बोले लफजानू इमान दारी नड़ पेश नहीं करदा सी विच्चों को ज़ शब्द खा जान्दा सी होन महसूस होंदा है कि एस साड़े मंदा वैम ही सी पर उस विड़े सी मना अंदर उस वरुद लगातार जहर कोल दे रहे सी उस दी एस बई मानी दी गाला सी डेलीगेशनां दे मेंबरां दे कना विच पौनी चोंदे सी प्रोग्राम दी समापती उपरंक ज़दो डेलीगेशन रेलवे स्टेशन वला तुरपया तांसी उना दे मगर-मगर रेलवे स्टेशन अपड़ गे जग जी सिंग अनांदर ते उस दी पार्टी दे कोज होर मेंबर भी नालसन डेलीगेशन ने जलंदर जानवाली गटी फड़नी सी रेलवे स्टेशन ते जाके जदो ओ एक बेंच चुप पर बैठे गड़ी दी उडीग का रे सी तांसी मौका ताड़के उना दे नीड़े चले गए उना विचों जिड़ा नौजवान सी असी उसना गली पह गए उसनो थोड़ी थोड़ी अंगरेजी उँदी सी असी उसनो दस्या के असी असली इनकलाबी हाँ जदके तो हाडे नार फिर्या जग जीक सिंग अनांद नकली कम्यूनिस्ट है अते पारती हाकमादा बूट चाट है वी अतना मी नौजवान बिना कोई हुंगारा देते हाँ साड़िया सुनदा रहा असी उसनी चोप दे आपने ही मतलब कर दे रहे एननो गड़िया उन दा इशारा हो गया उना तों जदा होन लगयां असी गरजमी अवाज विच नकसल बाड़ी जिंदा बाद ते माउजे तोंग जिंदा बाद दे नारे लोने शुरू कर देते जगजी सिंग अनांद ठठंबर्या होया दूर खड़ा साड़े वल वेखतार्या असी उसे विड़े दो तांगयां ते सुवार होके काल्ज वल चाले पादते उदों ताक हनेरा हो चुका सी अते तांगयां तों सिवा काल्ज पुंचन दा और कोई सादन नहीं सी दुनिया दी अवल दर्जे दी फोजी शक्ती अमरीकी सामराइदे दांद खटे कार रहे वी अतनामी जज़ार्वानू मिलन दा चा साड़े कोड़ों सांबिया नहीं जानदा सी हसी अने जोश विच सी के काल्ज पाँच के गेट तों होस्टल तक जानदे जानदे लगातार नारे गुजाउंदे रहे पढ़ाई शड़न लई बापू कोड़ों परवानगी लेने काल्ज शड़ के इनकलाबी लहर विच शामल होनदा मान विच फैसला तां 1979 दे दूजे आदे विच ही कर लिया सी पर मेरे मानूते इस गल्दा बोज सी के इस नार मेरे मापया नू जिड़ा सदमा लगेगा उस दी जुम्मे वारी तों मैं केमे सुर्खर हुआँगा कई वार सोच सोच के मैं इस निरने ते अपड़या सी के कारजा के माता पिता नू अपने इस फैसले तों साफ साफ जानू करवा देता जावे पर उना नार अजही गल करण दी हमत नहीं पहिंदी सी मैं सोचदा सी माँ बापने जिस उमीद नार अपनी खून पसीने दी कमाई विच्चों मेरी पड़ाई उते इनने पैसे खरचे हन अते मेरे बारे मना अंदर जो सद्रा पाल रखिया हुन गिया उना दे दिलानू तोड़न बाड़ी गाल मैं उना दे सानू केमे कर सकांगा आपनी मानालता मैं हर गाल खुल के कर सकदा सी पर बापू जी नार गाल करन तो हमेशा ही डार लगदा सी जदो कदे बापू जी कोड़ों पैसे मंगडे उन दे सान तामी हमेशा मानू ही मादिम बनाया जान दा सी पर इस मामले विच मानू मादे में नहीं बढाया जा सकता सी बहुत सोच सोच के अखीर विच है मैं इस निरने ते अपड़िया के बापूजी नाड सिद्धी गल करंदी था उना तक चिठी राही मानदे पाव पहुंचाये जान इस तरह मैं काफी जको तकीतों बाद तेन जर्वनी उनी सो सत्तर नू बापूजी नू चिठी लिखी वो असली चिठी तां बापूजी दे कागजां विच्चों गोम हो गई है पर इस बारे उना अपनी डैरी विच जो लिखिया वो इस परकार है गविंदर सिंग ने पिछले दिनी तेन एक सत्तर नू अपना विचार मेरे तक इस ख्यालनाड पे जिया के मेरा दिल इनना पड़ाईयां तो उचाट हो गया है जिनना विच्च सवाए जानवरां वांग अपना रुजगार लबन तो होर कुछ है ही नहीं अगों पड़यां विच्चों जूरा वरा लई ही नौकरियां हां ने आसरे रूलदे फिर दे हां कोई पुछदा नहीं गोना ते सचाई दी के ते कोई कीमत नहीं जेकर अखा मीज के एवे ही तुरे जाना है ता इहदा अंत नतीजा नर्क ही है ना उतशा ते चाहे ना ही निडरता ते अजादी है इनसान जानवरा तो किते वाद गुलाम ते मुर्दा लालची सुवार्थी बढ़ के रह गया है इसलिए तुसी आपने विचार मेरे लिए जरूर ही परगट करो तांके मैं सारे आपासियां तों सुरुखरू ते चामा पर पूर कोई असरदार जीवन शुरू कर सका जिस्दा केरा मनुखी तरकी ते परात्री बराबरी दे निशाने वाल वदन वाले समाई दी उसारी वाला विशालो पे ये चठी लिखके मैं आपने वलों सुरुखरू होया महसूस कीता अते बहुत बैताबी नाड बापू जी दी मोड मी चठी दी उड़ी का कारन लाग पया बापू जी वलों पांच जनवरी नू लिखी चठी मिन्नू सात जनवरी नू मिल गई पढ़ के मन गादगद हो गया मेरी उमीदे उल्ट बापू जी ने मिन्नू कोई रोस उलमा देन दी था मेरे फैसले दी डटमी हमायत कीती अते नाड ही नमे रहां ते तोरन लई मेरी होंसला अफजाई भी कीती ए चठी मिन्न तों अगले ही दिन मेरे कोड हर पजन सिंग हलवार भी आया तां ए चठी मैं उसनू पढ़ाई ओ चठी पढ़के बापू जी दे जजबे तों बहुत प्रबाबत होया अते किना चर बापू जी दियां तरीफां करदा रहा ए ये चठी मैं आपने दो तेन होर साथियानों ही पढ़ाई सी मैं क्योंके रूपोष जीवन शुरू करन जा रहा सी इस करके ए चठी मैं दो तेन दिन बाद नष्ट कर दिती सी पर एस विच लिखियां कोज गला मैंनू अजे तक चेते हैं बापू जी ने लिखिया सी के सारी मारनी चौंदा हैं तां असी तेनों के से पिंजरे वेच बांधनी करना चौंदे पर मेरे वलनों तेनों एको नसीयत है के तूँ जेस रस्ते उते तुरंदा फैसला कीता है ओस उते चाल देया होया कदे भी पैर डगम गौने नी चाहिए दे बापू जी ने अपनी ड पानक देव जी तो लेके गुरु गोविन सिंग जी महराज दे सिदान तो उनसार असी मनुखता लेही जिवना ते मरना है जो कुझ कलगी तर पाच्छा साहभ सिरी गुरु गोविन सिंग महराज ने नगारे ते चोट नाड मनुखता नू जगाया ते बराबरी पाव जाकीता सी जेस उते पिछों फेर तों दपै गई ते ओ देश मुड़तों दब्बे ते कुछले गए हन जिस करके एस समय संसार वेचर हाहा कार मच्ची होई है इसनों दूर करन वास्ते कल की तरजी महराज दे नक्षे कदम उते चल दे होई आपा वारना है सो असल नकल कोड़ों अजाद करोन वास्ते साचदा सहारा लेके जो कुछ गुदर्त प्रेजना करदी है करो जो हो सके ओ करो थोड़ा करो पर काम जबी ते अडोलता लई सैज नड़ करो हने रे दूर करन वास्ते रोशनी नों कवराट नहीं होनी चाहिए दी अगले ही देन आठ जनवरी मैं बापू जी दा तानवाद करन लई उननों हेट लिखिया सातरा लिखिया सान सतकार जोग पिता जी सात सिरी अकाल तो हाड़ी चिठी मैंनों कल मिड़ गई सी चिठी तकरीबन मेरे सारे साथिया ने ही पड़ी अतेसाव ने ही चिठी पढ़न तो बाद तो हाड़ी पर संसा विच बहुत कुझ किया मैंनों ही बहुत मान है कि मैं इनने विशाल देल ते अगांवधू पृता पुतर हाँ बासुतु हाड़िया एहो जिया सत्रां, साड़ा होंसला बदाँ दिया रहिया, ता साड़ी जेतनू कोई रोख नहीं सकेगा, बाकी ज्यादा कोजतां, एस चिठी वेच मैं लिखना नहीं चूँदा, बासुतु हाड़ी एस गालते, मैं बेहद खोशां, तुसी आपने आप ही मिन उस जद्धो जैद विच हिसा लेंड दी इजाज़त दे देती है, जड़ी जद्धो जैद, दुनिया उत्तों बेन साफी, आर्थिक नाम बराबरी, अते लोटक सोटनू खत्म कर देवेगी, परसों इते दखनी वियत नाम दी आर्जी सरकारदा डेलीकेशन आया सी, जिनना विच एक इस्तरी वी सी, जिसने वियत नामी जोद्यानियां बेन्त कुरबानियां बारे दस्या, हसी उना जुलमा दे शिकार होए लोकां दी मदद लई मिदान विच नितर रहे हां, उपरोकत चिठी बापूजी ने आपने कोड़ पूरी तरह संबाल के रखी, सु बापूजी दी चिठी मिलनतों बाद मैं काल्ज जाना लागपाग बंद कर देता सी, अते पार्टी वलों सदा होण दी, बे सबरी नाड उडीक करन लागपया सी, लहर विच रस्मी तोरते शामल होणतों पहला, मैं एक वारी कार जा उन दा फैसला कीता, शायद जनवरी द तीज़ा हफता सी जदो मैं पेंड गया, मैं कई दिन करे रहा, एक दिन चार कामरेड शामनों साधे कारा आ गए, उनना विचों एक परफैसर मेग राज रामपुरा फूल दा बशिंदा होण करके बापूजी दा जानूं सी, ओ उस वक्त नकसली लैर विच सरगर्म हो चु जुका सी अते बापूजी कोड अकसर आउंदा रिंगा सी, ओस नड़ परफैसर हर पजन सिंग सोही वी सी, पी-स जुदे दो आगू शमशेर सिंग शेरी ते गुरदयाल सिंग वी उनना दे नाल ही सान, ओस वले पंजाब दे नकसलियां अंदर आपस विच काफी रफ़ड पैचो के सन, उनना चाराने रात नू इस मामले वेच ही आपसी विचार वट अंदरा करना सी, उनना दा एक चुबारे वेच सौन दा इंतजाम कीता गया सी, जदो ओर रोटी टोका खाके विले होए, ताम बापूजी उनना नड़ गलां करनी चुबारे वेच आगे, इस त दी विदता बारे बहुत सोन रख्या सी, बापूजी ने आपनी आदत मताबक उनना नड़ सुबाव की गालबात तो तोर ले, बापूजी ने कहा के बंदे नो सकार्था जीवन जोन ले, गुरू तो सेद लेनी जरूरी है, परफैसर हर पजन सिंग ने बापूजी नो एक गालोते दलील बाजी उन्दी रही, होडी होडी गालबात अंदर तलखी आगए, तरकवादी होन दे ना ते, परफैसर हर पजन सिंग दा गालबात दा लहजा, आल चक ते निश्चे वादी सी, जेस विच शर्दा परती, सुवेदन शीलता ली कोई थाने सी, बापूजी इस गलों आउखे महसूस कारन लग पैसान, अते ओ दुखी जयो के गालबात बंद करके चुबारे दियां पाउडियां उतर गए, बापूजी दे अखों उले होन दी देर सी, के चारे काम रेड़ान एक दम सिरातों पगा लाके पासे सुट दितियां, अते सारे ने उसे व पूजी दे चले जान दी ओडीक कारे सान, उनना दे चेरियां तों, उनना दी तखलीफ साफ दिसन लग पैसी, ओ जे सुच बारे विच बैठे सिगर्टां दे सूटे खेच रे सान, उस दे हेटले दर्वाजे दी बारली डाट उते ए शब्द लिखे होे सान, इस कार विच तमबाकू लेके उनना मना है, ए अखर उननी सो शती इस वीदे लिखे होे सान, तेन पीडियां तों, किसे ने मी एस दी मनाही दी उलंगना करन दी, गुस्थाकी नहीं कीती सी, उनना नू सेगर्टां पिंदे देखके, मेरे अंदर दोश पावना आगे सी, के जे कर एस दा पता कारदियानू चाल गया, तां सारा जिमा मेरे उत्ते ही आवेगा, खैर, मैं मी उसे विडे सौन लई, हीठां चला गया, सिवेरे उनना दे करूं चले जान तों बाद, मेरी बड़ी पैन, उनना दे बिस्तरे चुकन ली, चुबारे विचे चले गई, बिस्तरे एकठे क पता कारदिया, उसनों सिगर्टां दे इन्नी गंदी हवार आई, कि उसने विच्तरे थाएं शाड़ देते हैं ते हेठां के, मेरी लापा करन लग पई, मैं निरु तर्थ ते निमो चुणा होया, उस दिया चड़कां सून दा रहा, उस बड़े मैंनु में काम रिड़ां इस खुनामी उते का भी गुसा आया, नशेदा इस कदर गुलाम होना, मैंनु रती चंगाना लगया, मैंनु बाबा बुजा सिंग दिया नसीतां, रह रह के जाद आउनिया रहिया, गिर्थ तारी वरंट, थोड़े देन कार रह के, मैं पहला तो में थे प्रोग्राम उंसा साधे काल्ज दे एक साथी मिलखा सिंग नू मिलन लाई, तरंतारं दे नेडे पैंदे पेंड मालूमोरी चला गया, ओ थे असी काल्ज दे चार पांच साथी इकठे हो गय, जिनना विचों एक अमर सर दे नेडले पेंड चीते कलाईंदा रंजी सिंग सी, उसने दसेया के द साधे काल्ज दे वदियार्थियाने संत फते सिंग वलों बिना मंगा मनवाए अपना मर्न वर्त तोड देंड ते वरुद रोह जिताउन लाई काल्ज दे गेट मूरे पंजाब रोडवेज दी एक बास साथ देती सी, नोट, 1968 वेच पंजाबी सूबे दी मंग परवान कर लेन तों बाद केंदर सरकार ने पंजाब नाल वितकरा कर दिया, पंजाबी बोल दे बहु सारे इलाके हरे आणे नूं दे देते सान, अते चंडी गड नूं केंदरी शाष्ट खेतर करार देता सी, संत फते सिंग ने पंजाब नाल होई एस बे नसाफी नूं दूर करवाउन लई, जनवरी 1970 वेच अ मरन वर्त अरंब कर दिता सी, पर थोड़े ही दिना बाद उसने मंगा मनवाए बगैर ही मरन वर्त तोड दिता सी, इस दे रोस वेच वदियार्थियाने कई थामाते बसा साड़ दितिया सान। भी हो जावे ओ पुलसनों काल्ज अंदर दाखल नहीं ओन दिन्दा सी, उस दे सदे ते हसी काल्ज गए, अते उसने उसे वेड़े साड़ियान जमानता करवाउन लई, सान। अपनी कार विच बठाया, अते कचैरी विच जाके आव साड़ियान जमानता करवाई या, वाप शायद उसनों साड़े सिरांते सवार हुए, इनकलाब दे पूत दा अंदाजा नहीं सी, जाव अंदर पार्टी दो फाड होन दे कंडे, मई उनी सो उनतर वेच चर्म, सी पी आई, एम एल दी सथापना मोके ही, पंजाब अंदर बठिंडे वाडे परफैसर हर पजन सिंग स दी पी आई, एम एल दी पंजाबी सूबा कमेटी दी अगवाई कबूल करके चलदा रहा, परंतु शेती ही एस वरगनु मी, आपसी बेवशवासी ते गोट बाजी ने गरास ले आसी, अक्तूबर उनी सो उनतर वेच लुद्याना जिला कमेटी ने पंजाब सूबा कमेटी उते लिखती रूप वेच गंबीर दूशन ला देते सान, एसे तरह हाकम सिंग समाओ दी अगवाई हेट बठिंडे ते संगरूर दे कामरे डांदा भी अपने कारना करके सूबा कमेटी तों प्रोसा उठ गया सी, उनी सो उनतर दे अंत वेच जाके पार्टी नो एक जो टर लखन दे जतन, निताने हुन दे दिखन लाग पाया सान, एसे दुरान पार्टी दी केंदरी कमेटी अंदर भी सिदान तक कुराहे दिया, अलामतां परगट होन लाग पाया सान, पार्टी दे शुरूमनी आगू कामरे ड़ चारू माजूमदार ने आपनी एक लिखत बेच एस सिरे दी एक पासरतार ना ले अंदी सी के जन तक कोणांदा दौर खतुम हो चुका है, अते सारी शक्ती केवल ते केवल हथे आरबंद शंगर्श उते ही लादेनी चाही दी है, हथे आरबंद शंगर्शतों बेना शंगर्श दे होर सारे रूप बेमाना हो गय हन, एस त पांग करन दा सदा दे देता सी, उस विड़े तक CPI ML अंदर चारू माजूमदार दी मानता पूरी तरह सतापतों चुकी सी, उस दे मुहों निकले हर शब्द अंतम मन्या जान लग प्या सी, जिसकार के उस वलों जन तक शंगर्शां ते जन तक जथे बंदियां वरोद जा का टाकी ना होई, पंजाब अंदर उस वक्त, पंजाब स्टूडेंट्स जूनी नहीं, नकसली लेर दी अगवाई हिट चलन वाली, एकलोती जन तक जथे बंदी सी, इस दे आगुआं ते वरकरां दा वड़ा हिसा, CPI ML अंद जुड़िया होन करके, इस दा पांग होना, न P.S.U. ते आपना असर पौणा शुरू कर देता सी, सारे तड़ियां वलों, P.S.U. दे आगुआं ते वरकरां नू, आपो अपनी तर्फ खिचनली पूरा तान लाया जा रहा सी, मात पे दानू पांए सिदान्त करांग देन दियां, कोशिश्यां हो रहा सान, पर सचा ये स के फैसले सिदान दी था, व्यक्तियां नू मुख रख के हो रहे सान, साड़ा मेल जोल वाद लुद्याना कमेटी दे आगुआं वशेश करके हर पजन हलवारवी नड़ होन करके साड़ा चुका लुद्याना कमेटी वल सी, इस जुदे आगुआ चौंग गुर्दयाल ने परफैसर हरपजन सिंग सोई दे तड़े नाल रण अते शमशेर सिंग शेरी ने सुबा कमेटी नड़ खड़न दा एलान कर दिता सी, इस तरीके नाल पी एस जी नू रस्मी ताउरते पांग करन तों पहला ही एप पाटो ताडो गई सी, अजहे महौल वेच लुद्यान कमेटी दे काम रेडा ने सानू पार्टी अंदर शामल करन दी तदी दिखोनी शुरू कर दिती सी, सड़े काल्ज विचों साथ आठ जणियाने पार्टी नू समर्पत होन दी हामी परियोई सी, पर सारे वलों एको वेडे एकठियां काल्ज छाट दिन दी था, वारी वारी टोलियां विच लहर विच शामल होन दा निरना कीता गया सी, मैं ते कुल्दीव सिंग हंसरा ने सुवय इशा नाड आपने ना पहली टोली ली पेश कर देते सन, हरवरी 1970 दे दूजे हफते सानू पार्टी विलों त्यार बर त्यार हो जान दा, शंदेश मिल गया सी, कोज ह जी दिना बाद हर पजनम हलवार्वी ने सानू सुनिहां पेज के आपने कुल सा दिया, उस विले ओ माडल टोन वेच कराई दे मकान वेच रह रहा सी, जदों असी देते होई समय ते उस दे कमरे वेच दाखलोए, ता अंदर मंजे ते एक पर्वें जो से ते गहर गंबीर देख वाड़ा उपरा बंदा बैठा सी, उस ने उठके साटे नाड़ गर्म जोशी नाड़ हाथ मे लाया, हलवार्वी वलों जान पशान कराउन ते पता लगा, कि उस संगोल उच्चा पेंड़ वाड़ा बलदेव सिंग सी, जिसनों पंजाब पुर्स ने चमका और सैव ठानेते हुए हमले दा, मुख दोशी करदानिया हुया सी, उस दे नाड़ी बहुत चर्चा सी, उस ने उस दे परवार हुते, काफी कैर ताया सी, उस दे छोटे प्राधी बांद ओड़ दिती सी, खेत उजाड़ दिते सान, इते मांते पैना, करूंबे कारकार दितिया दे मना अंदर उह दा सूर में वाड़ा अक्स बनेया हुया सी जिसकर के उसनू मिलके सानू बड़ी उतेजना परी खुशी हुई सी बलदेव सिंग ने साधे नाल तकरीबन दो केंटे गलां की तियां उसने पार्टी दे चाल रहे कमा दा पर्वा नक्षा खेचिया साधी रुची वद हथियार बंद कारनामया विच सी जदके उसने गलबात ज्यादा लोका अंदर पार्टी दा प्रचार करन अते उनानू इनकलाव लई त्यार करन ते जथे बंद करनू ते केंदरत सी उस दे दसन मताबक असी पिंडा अंदर जाके लोका अनू अपने विचारां ते विहार नड काईल करना सी उना दे देल जितन लई उना दे दुखां सुखां विचे पाईवाड होना कम्यूनिस्ट बोल चाल विचे सनू लोका नड के ओ खिचडी उना क्या जन्दा है ते उना दे कमा कारां विचे हाथ बट उना सी ए गलां सी माओ जे तुंगदियां कताबां विचे तां बथेरियां पड़ियां सान पर इना नू अमल विच ले उनदा विचार उस विड़े बहुत और माज करी लगया बलदेव सिंग नू लोकां दर कम कर दियां केक सालतों वद समा हो गया सी जिस करके उसने साड़े नाड आपने कुछ अमली तजर्बे भी साजे की ते साड़े ली उस दी हार गल जगया साते उकसाट परी सी अखीर विच जाके कामरेड बलदेव सिंग ने सानू वी फरवरी दी शाम नू जिला हुशे आरपुर दे एक पेंड विच दसे होई व्यक्ती दे कारपों चनली क्या उस ने हदायत की ती ए आपने पढ़न लई कोई कताब गयरा बेशक नाल लेओनी एस तो बिना कोई लीडा कपड़ा नाल चुकन दी लोड नहीं एस तो बाद तो हड़िया सारिया लोडा लोकाने ही पूरिया करनी हान इन्ना वाक अंच्छां दी सानू ठोज समझता ना प परे काल्ज पूंचे सान रात पर मान अंदर प्वेखदे ख्याली देशक्वा मोधे रहे सानू मान अंदर अनेकां सौब उठ दे रहे के जिद्धे असी जाना है उत्ः साडा वा के होजे लोका नाल पवेगा साडा रुजाना जीवन रुटीन के होजा होगेगा पार्टी बलन सानू केस किशंदियां जुमे वारियां सौंपियां जान गियां अते असी उनानों ने बाउन दे किन्ने को समराथ हो सकांगे आद आद किताब खाड को लहरां दे अंग संग लेख का सरदार अजमिय सिंग पाग दसमा अवाज गुर्जन सिंग रूप वाड़ी वह कुर जी का खाल सा वह कुर जी की फते